Hello everyone, welcome back to this YouTube channel. आज है 29 ऑफ सितंबर। इस सेशन में the hindu editorial का vocabulary कवर करते हैं। तो अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जल्दी से इसको लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में पेन पेपर भी रखिएगा और जो भी वर्ड यहाँ पे कवर कराया जा रहा है उसे नोट डाउन करते रहिएगा। तो वर्ड दिया गया टर्मिनेटेड। टर्मिनेटेड की बात करें तो वर्ब की तरह काम कर रहा है। चलिए इसका मीनिंग की हम बात करते हैं तो इसका मीनिंग हो जाएगा allow the existence, occurrence और practice of something that one dislike और डिसएग्री विथ विदाउट इंटरफेरेंस। यानी कि अलाउ कर देना, ठीक है, कि जो भी एग्जिस्टेंस है किसी चीज़ का अस्तित्व है या फिर वो ऑकर हो रहा है या उसका लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं, ठीक है, उसको अपना रहे हैं, समथिंग that one dislike और डिसएग्री, जिसे कोई या तो उसे नापसंद करता है या उसे असहमत है बिना किसी इंटरफेरेंस के, that is terminated. तो उसको हम लोग टर्मिनेटेड बोलते हैं। यानी कि टर्मिनेटेड मतलब होता है सहन करना, ठीक है, जो चीज़ मतलब किसी को पसंद नहीं है फिर भी उस चीज़ को अलाउ किया जा रहा है। तो I hope समझ गए होंगे इसका मीनिंग। चलिए अब सिमिलर वर्ड देखते हैं। तो सिमिलर वर्ड क्या, वर्ड क्या हो जाएगा, अलाउ हो जाएगा, अनुमति देना, परमिट मतलब ही अनुमति देना है, ऑथोराइज अधिकार देना, सैंक्शन मतलब लागू कर देना। तो ये सारे सिमिलर वर्ड हो गए। अब चलिए अपोजिट वर्ड देखते हैं। तो डिनाई मतलब मना कर देना, डिसएग्री मतलब क्या होता है असहमत होना, डिसअलाउ अस्वीकार करना, डिस्प्यूट यानी कि जिस पे विवाद हो रहा हो। ये सारे क्या हो गए, अपोजिट वर्ड हो गए, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे सेकंड वर्ड की तरफ। सेकंड वर्ड है हेलिंग। हेलिंग वर्ब की तरह काम कर रहा है। इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग होता है to call someone in order to attract their attention, यानी किसी का अटेंशन पाने के लिए उसको कॉल करना, बुलाना, ठीक है, या फिर जय जयकार लगाना बोल सकते हैं। तो हेलिंग, <coughs> हेलिंग मतलब होता है जय जयकार लगाना। जैसे आप देखते होंगे जब कोई लीडर आता है, जब कोई लीडर आता है तो जनता उसकी जय जयकार लगाती है, ठीक है, ताकि लोग उसकी अटेंशन पा लें। तो जय हेलिंग मतलब क्या हो गया, जय जयकार करना, ठीक है। या फिर आप देखते होंगे लोग भगवान का भी जय जयकार लगाते हैं जब कोई जुलूस वगैरह निकलता है। अगर हम इसकी बात करें सिनोनिम्स की तो बीट हो जाएगा, सोअर हो जाएगा, रेन हो जाएगा या फिर फॉल हो जाएगा। अब एंटोनिम्स देख लेते हैं तो नॉकिंग, स्लेमिंग, डिस्पैरेजिंग या फिर पेनिंग हो जाएगा। ये सारे के सारे सिमिलर वर्ड हो गए। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि रिलीजियस प्लेस का पिक्चर दिखाया गया है। तो जब भी लोग रिलीजियस प्लेस पर जाते हैं वहाँ पे लोग क्या करते हैं, भगवान का जय जयकार करते हैं, ठीक है, जय जयकार करते हैं यानी कि हेलिंग करते हैं। थर्ड वर्ड दिया गया टॉलरेटेड। टॉलरेटेड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है। अगर इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग होता है allow the existence, occurrence of practice of something that one dislike और डिसएग्री विथ विदाउट इंटरफेरेंस, यानी कि सहन करना। सिनोनिम्स की बात करें तो अलाउ, परमिट, ऑथराइज्ड या फिर सेक्शन हो जाएगा। एंटोनिम्स की बात करें तो डिनाई, डिसएग्री, डिसअलाउ या फिर डिस्प्यूट हो जाएगा।
अगला वर्ड दिया गया है कोर्स। कोर्स यहाँ पे वर्ब की तरह काम कर रहा है। अगर इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग होता है the practice of persuading someone to do something by using force और थ्रेट। तो कोर्स मतलब होता है कि मन, किसी को मना लेना, ठीक है। परसु परसुएडिंग मतलब होता है मना लेना कुछ करने के लिए धमकी या फिर बलपूर्वक, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि कोई कमज़ोर इंसान है तो जो बलवान है उसको क्या बोलेगा, डरा देगा, धमका देगा और उससे काम निकलवा लेगा। डरा धमका के उस किसी से कोई काम निकलवाना that is course बोलते हैं, यानी कि दबाव बनाना किसी पे, इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। अगर सिनोनिम्स की बात करें तो ड्यूरेस हो जाएगा, इंटीमिडेशन हो जाएगा, परसुएशन हो जाएगा या फिर ब्लोइंग हो जाएगा। ये सारे सिमिलर वर्ड हो गए। चलिए अपोजिट वर्ड्स देखते हैं। तो कंसेंट यानी कि क्या होता है कि स्वेच्छा से, मर्जी से, एग्रीमेंट मतलब सहमति से, अप्रूवल या फिर परमिशन, ये सारे अपोजिट वर्ड हो जाएंगे। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं कि गन पॉइंट पे इससे कोई काम कराया जा रहा है। जैसे आप देखते होंगे जो आतंकवादी होते हैं या फिर हाईजेकर वगैरह, तो वो क्या करते हैं, गन पॉइंट पे या फिर धमकी दे के किसी से कोई चीज़ करा लेते हैं। अगला वर्ड दिया गया है एप्राइज्ड। एप्राइज्ड यहाँ पे वर्ब की तरह काम कर रहा है। इसका मीनिंग होता है इन्फॉर्म और टेल समवन, यानी कोई किसी को कुछ कहना या उसको सूचित कर देना, that is apprise, यानी कि आगाह करना, आगे उसको बता देना आगे ही किसी चीज़ के बारे में। सिनोनिम्स की बात करें तो एडवाइस मतलब सलाह देना, एप्राइज, ब्रीफ या फिर इन्फॉर्म, ये सारे सिमिलर वर्ड हो गए। अब चलिए अपोजिट वर्ड देखते हैं। एंटोनिम्स तो हीडलेस हो जाएगा, इग्नो इग्नोरेंट हो जाएगा, इनएटेंटिव हो जाएगा या फिर नेग्लेक्टफुल हो जाएगा। जैसे यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं कि लड़का क्या कर रहा है, पहले ही इन्फॉर्म कर रहा है किसी को। अगला वर्ड दिया गया है कंटेंडेड। कंटेंडेड यहाँ पे वर्ब की तरह काम कर रहा है। इसका मीनिंग होता है हीटेड डिसएग्रीमेंट, यानी कोई चीज़ मतलब विवाद बोल सकते हैं कि जिस पर डिसएग्रीमेंट हुआ हो काफ़ी ज़्यादा, तो विवाद इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो डिस्प्यूट, डिस्प्यूटेशन, वेरिएंस या फिर हॉस्टिलिटी हो जाएगा। चलिए यहाँ पे आई ओ एन बता देते हैं कि आई ओ एन जब भी वर्ड क्लास में आए तो वो नाउन की तरह काम करता है, एन सी आए तो भी नाउन की तरह काम करता है और I T Y तो भी नाउन की तरह काम करता है। तो ये तीनों के तीनों क्या हैं, नाउन सफिक्स है, ठीक है। ये तीनों के तीनों नाउन सफिक्स है, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला एंटोनिम्स हम लोग देख लेते हैं। तो एग्रीमेंट हो गया, एकॉर्ड हो गया, हार्मनी हो गया या फिर पीस हो गया, ये सारे के सारे क्या हो गए, एंटोनिम्स हो गए। एग्रीमेंट में देख रहे होंगे एम ई एन टी आया है, तो एम ई एन टी भी क्या होता है, नाउन सफिक्स होता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं कि यहाँ पे किसी चीज़ को लेके ये दो मान लीजिए कपल है, इन लोगों के बीच में क्या हो गया कि विवाद हो गया है, कंटेंट हो गया है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है इनॉग्रेटेड। इनॉग्रेटेड वर्ब की तरह काम कर रहा है। इसका मीनिंग होता है बिगिन और इंट्रोड्यूस ए सिस्टम, पॉलिसी और पीरियड, यानी कि किसी चीज़ का शुरुआत करना उसके या फिर उसका उद्घाटन करना बोल सकते हैं, चाहे कोई सिस्टम हो, पॉलिसी हो या फिर पीरियड हो, तो उसका क्या करना, शुरुआत करना। तो अभिषेक करना बोल सकते हैं या फिर उद्घाटन करना, इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो इनिशिएट यानी कि शुरू करना, बिगिन मतलब स्टार्ट करना, शुरू करना, ठीक है, चालू करना या फिर लागू करना। एंटोनिम्स की बात करें तो एंड यानी कि समाप्त करना, वाइंड अप, कंक्लूड या फिर फिनिश हो जाएगा। ये सारे जस्ट अपोजिट वर्ड हो गए। ये यहाँ पे इनोग्रेट मतलब हो रहा है किसी चीज़ का शुरू, शुरुआत करना। जैसे आप देखते होंगे किसी भी चीज़ का जब ओपनिंग सेरेमनी होता है तो ओपनिंग सेरेमनी में क्या होता है कि यहाँ पे रिबन जो होता है उसका, उसको काटा जाता है, ठीक है, रिबन काट के किसी चीज़ का शुरुआत किया जाता है। अगला वर्ड दिया गया हर्डल। हर्डल यहाँ पे नाउन की तरह काम कर रहा है। इसका मीनिंग होता है one of a series of upright frames over which athletes in a race must jump. तो आप देखते होंगे कि एक तरह इस तरह से रेस होता है, ठीक है। ये मान लीजिए ट्रैक हो गया, ठीक है, ये ट्रैक हो गया, ये जो एरिया है ये क्या है, ये पूरा ट्रैक हो गया। इसमें कुछ इस तरह का हर्डल लगा होता है, ठीक है, इस तरह का हर्डल लगा होता है। जो एथलीट होता है वो क्या करता है, दौड़ के आता है, यहाँ से दौड़ के आया, इसको जंप किया, इस तरह फिर दौड़ के आया, यहाँ से इसको जंप किया, इसको ऐसे जंप करना होता है, इसको हर्डल रेस बोलते हैं, ठीक है, इसको हर्डल रेस बोलते हैं। वैसे हर्डल मतलब होता है बाधा डालना। मान लीजिए कि वो बेचारा दौड़ रहा है, ठीक है, तो उसके रास्ते में जब ये हर्डल आ रहा है, बाधा आ रहा है, तो उसको उसको जंप करना पड़ेगा। तो सिनोनिम्स की हम बात करें तो ऑब्स्टेकल हो जाएगा, डिफिकल्टी हो जाएगा, प्रॉब्लम हो जाएगा या फिर बैरियर हो जाएगा। एंटोनिम्स की बात करें तो एडवांटेज, एड, असिस्टेंस या फिर एज हो जाएगा। ये सारे के सारे इसके अपोजिट वर्ड हो जाएंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं पिक्चर में, पिक्चर देख के समझ गए होंगे जो चीज़ आपको दिखाए कि एक एथलीट है जो इसको जंप कर रहा है, ठीक है, वो दौड़ेगा और रास्ते में इस तरह का हर्डल लगाया जाता है, जब, जब हमेशा उस हर्डल को जंप करना होता है, जो उसको टच करता है उसका पॉइंट माइनस होता है और जो बिना टच किए जंप कर जाता है उसका पॉइंट प्लस होता है और लास्ट में जो मतलब जिसका पॉइंट ज़्यादा होता है वो क्या होता है, विनर होता है, ठीक है। अगला वर्ड दिया गया एक्सपेल्ड। एक्सपेल्ड वर्ब की तरह काम कर रहा है। इसका मीनिंग होता है to force someone to leave a school, organisation और कंट्री। तो एक्सपेल्ड मतलब होता है, जैसे देखते होंगे कि कोई बच्चा स्कूल में कोई ऐसा कांड कर दिया जो मतलब रूल के अगेंस्ट था, तो उसे स्कूल से निकाल दिया जाता है, उसको एक्सपेल्ड बोलते हैं। या किसी को किसी ऑर्गेनाइजेशन यानी कि संस्था से निकाल निकाल दिया गया तो उसको भी एक्सपेल्ड बोलते हैं। या किसी को देश से निकाल दिया गया, ठीक है, देश निकाला उसको बोलते हैं, that is expelled. तो एक्सपेल्ड मतलब हो गया निष्कासित कर देना, किसी को क्या कर देना, निष्कासित कर देना। सिनोनिम्स की अगर हम बात करें तो फायर्ड हो जाएगा, फ्रीड हो जाएगा, रिलीज हो जाएगा या फिर सैक्ड हो जाएगा। एंटोनिम्स की बात करें तो एडमिट हो जाएगा, welcome हो जाएगा, कंटेंट हो जाएगा या फिर शट हो जाएगा। ये सारे के सारे अपोजिट वर्ड हो गए। जैसे देख सकते हैं कि मान लीजिए कि ये तीनों थ्री इडियट हैं, ठीक है, इनको क्या कर दिया गया, क्लास से बाहर निकाल दिया गया, ठीक है, इनको क्लास से बाहर निकाल दिया गया, कुछ शैतानी किए होंगे क्लास में। तो पिक्चर देखिए, पिक्चर देखेंगे तो आप आसानी से समझ सकते हैं।
नेक्स्ट वर्ड दिया गया कॉन्स्पिरेसी। कॉन्स्पिरेसी नाउन की तरह काम कर रहा है। इसका मीनिंग होता है a secret plan by a group, ठीक है, एक समूह द्वारा कोई एक गुप्त प्लान, योजना बनाना, to do something unlawful और हार्मफुल, कोई चीज़ जो गैर कानूनी हो या फिर हानिकारक हो, वो करने के लिए कोई जो ग्रुप है, समूह, वो क्या कर रहा है, प्लान बना रहा है, उसको कॉन्स्पिरेसी बोलते हैं, यानी कि साजिश, ठीक है। साजिश इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। अगर इसके सिनोनिम्स की बात करें तो प्लॉट, स्कीम, स्ट्रेटगम या फिर केबल हो जाएगा। अब चलिए एंटोनिम्स देख लेते हैं, तो फैथफुलनेस हो जाएगा, ऑनेस्टी हो जाएगा, इग्नोरेंस हो जाएगा या फिर लॉयल्टी हो जाएगा। ये सारे के सारे एंटोनिम्स हो गए। तो आप देख सकते हैं पिक्चर में। तो आज के लिए इतना ही। आज का सेशन यहीं पे समाप्त हुआ। सेशन कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद।